ओम शान्ती बीस छे दो हजार चौबेस की साकार मुरली मीठे बच्चे अब चने मुठी के पीछे अपना समय बरबाद नहीं करो अब बाप के मददगार बन बाप का नाम बाला करो प्रहश्न इस ग्यान मार्ग में तुम्हारे कदम आगे बढ़ रहे हैं उसकी निशानी क्या है उत्तर जिन बच्चों को शान्ती धाम और सुख धाम सदा याद रहता है याद के समय बुद्धी कहां पर भी भटकती नहीं है बुद्धी में व्यर्थ के ख्यालात नहीं आते बुद्धी एकाग रहे जुटका नहीं खाते खुशी का पारा चड़ा हुआ है तो इससे सिद्ध की कदम आगे बढ़ रहे है ओम शान्ती बच्चे इतना समय यहां बैठे हैं दिल में भी आता है कि हम जिसे शिवालय में बैठे हैं शिवाबा भी याद आ जाता है स्वर्ग भी याद आ जाता है याद से ही सुख मिलता है यह भी बुद्धी में याद रहे हम शिवालय में बैठे हैं तो भी खुशी होगी जाना तो आखरीन सभी को शिवालय में है शांती धाम में कोई को बैट नहीं जाना है वास्तों में शांती धाम को भी शिवालय कहेंगे सुख धाम को भी शिवालय कहेंगे दोनों इस्थापन करते हैं तुम बच्चों को याद भी दोनों को करना है वह शवाला है शांती के लिए और वह शवाला है सुख के लिए यह है दुखधाम, अभी तुम संगम पर बैटे हो शांती दाम और सुखधाम के सिवाय और किसकी भी याद नहीं होनी चाहिए भल कहां भी बैठे हो, धंदे आदी में बैठे हो, तो भी बुद्धी में दोनों शिवाला याद आने चाहिए दुखधाम भूल जाना चाहिए, बच्चे जानते हैं यह वैश्याला यह दुखधाम अब खत्म हो जाना है यहां बैठे, तुम बच्चों को जुटका आदी भी नहीं आना चाहिए बहतों को बुद्धी, बहतों की बुद्धी कहां कहां और तरफ चली जाती है माया के विखन पड़ते हैं, तुम बच्चों को बाप घड़ी-घड़ी कहते हैं, बच्चे मनमनाभो बिने बिने प्रकार की युक्तियां भी बतलाते हैं यहां बैटे हो बुद्धी में या याद करो कि हम पहले शांती धाम शिवाले में जाएंगे फिर सुख धाम में आएंगे ऐसा याद करने से पाप कटते जाएंगे जितना तुम याद करते हो उतना कदम बढ़ाते हो यहां और कोई ख्यालात में नहीं बैटना चाहिए नहीं तो तुम औरों को नुकसान पहुचाते हो फाइदे के बदले और ही नुकसान करते हो आगे जब बैठते थे तो सामने कोई को जाच करने के लिए बिठाया जाता था कौन जुटका खाते हैं, कौन आँख बंद करके बैठते हैं तो बड़ा खबरदार रहते थे बाब भी देखते थे इनका बुद्धियों कहां भटकता है क्या या जुटका खाते हैं क्या ऐसे भी बहुत आते हैं जो कुछ भी समझते नहीं है ब्रामनिया ले आती हैं शे बाबा के आगे बच्चे बड़े अच्छे होने चाहिए जो गफलत में नहीं रहें क्योंकि यह कोई ओर्डिनरी टीचर नहीं बाब बेट से खिलाते हैं यहां बहुत सावधान होकर बैटना चाहिए बाबा 15 मिनिट शांती बे बिठाते हैं तुम तो घंटा 2 घंटा बेटते हैं सब तो माहरथ ही नहीं है जो कच्चे हैं उनको सावधान करना है सावधान करने से सुजाग हो जाएंगे जो याद में नहीं रहते व्यर्थ ख्यालात चलाते रहते हैं वह जैसे विग न डालते हैं क्योंकि बुद्धी कहा न कहा भटकती हैं महारती घोडे सवार प्यादे सब बैठे हैं बाबा आज विचार सागर मंतन करके आये थे म्यूजियम में अत्वा प्रदर्शनी में तुम बच्चे जो शिवालय वैश्यालय और पुरुशोत्तम संगम यूग तीनों ही बताते हूं यह बहुत अच्छा है समझाने के लिए यह चित्र बहुत बड़े बड़े बनाने चा जो मनश्यों की बुद्धी में जट बैटें बच्चों का विचार चलना चाहिए कि इसमें हम इंप्रूव्मेंट कैसे लाएं पुरुशोत्तम संगम यूग बहुत अच्छा बनाना चाहिए उससे मनश्यों को बहुत अच्छी समझानी मिल सकती है तपस्या में भी तुम पाच्छे को बिठाते हो परंतु नहीं दस पंद्रा को तपस्या में बिठाना चाहिए बड़े बड़े चित्र बनाकर क्लियर अक्षर में लिखना चाहिए तुम इतना समझाते हो फिर भी समझते थोड़े ही है तुम मेहनत करते हो समझाने के लिए पत्थर बुद्धी है न, तो जितना हो सके अच्छी रीती समझाना चाहिए, जो सर्विस में रहते हैं, उन्हों को सर्विस बढ़ाने का ख्याल करना है, प्रोजेक्टर प्रदशनी में इतना मज़ा नहीं है, जितना म्यूजियम में है, प्रोजेक्टर से तो कुछ भी समझते नहीं, सबसे का टीचर आए हैं, तो बैट थोड़े ही जाएंगे, कि बच्चे M.A.B.A. पास कर लें, बाब बैठा थोड़े ही रहेगा, थोड़े टाइम में चला जाएगा, बाकि थोड़ा समय हैं, तो भी जाकते नहीं, अच्छी अच्छी जो बच्चियां होंगी, वह कहेंगी कि इ यह तो जैसे मुठी में चने हैं, यह सब खलास हो जाएंगे, कुछ भी रहेगा नहीं, बाब चने मुठी अब छोड़ाने आएं, पर अंतु छोड़ते ही नहीं, उसमें है चने मुठी, इसमें है विश्व की बादशाही, वह तो पाई पैसे के चने हैं, उनके कितना हैरान होते हैं, कुमारियां तो फ्री हैं, वह पढ़ाई तो पाई पैसे की हैं, उनको छोड़ यह नौलेज पढ़ते रहें, तो दिमाग भी खुले, ऐसी छोटी छोटी बच्चियां बड़ो बड़ो को बैट नौलेज दें, बाप आएं हैं शिवाला इस्थापन क यह तो जानते हैं कि यहां सका सब कुछ मिट्टी में मिल जाना है, यह चने भी नसीब में नहीं आएंगे, किसकी मुट्टी में पांच चने अर्थाथ पांच लाख होंगे, वह भी खत्म हो जाएंगे, अभी टाइम बहुत थोड़ा है, दिन प्रति दिन हालत खराब होती जाती है, अचानक आफते आजाती है, मौत भी अचानक होते रहते हैं, मुठी में चने होते ही प्राण निकल जाते हैं, तो मनश्यों को इस बंदरपने से छुडाना है, सिर्फ म्यूजियम देख खुश नहीं होना है, कमाल कर दिखाना है, मनश्यों को सुधारना है, बाप तो भूगरा चना भी किसको नसीब में नहीं आएगा सब खत्म हो जाएंगे इससे तो क्यों ना बाप से बात्शाही ले ले कोई तकलीफ की बात नहीं सिर्फ बाप को याद करना है और स्वधर्शन चक्र फिराना है भूगरों से चनों से मुठ़्ी खाली कर को सम्हालना होता है कुमारियों के लिए तो बहुत सहच है कोई भी आए तो उनको समझाओ कि बाप हमको यह बात्शाही देते हैं तो बात्शाही लेनी चाहिए न अभी तुम्हारी मुठ़्ी हीरों से भर रही है बाकी और तो सब बिनाश हो जाएंगे बाप समझाते हैं तुमने 63 जन्म पाप की है दूसरा पाप है बाप और देवताओं की गलानी करना विकारी भी बने हैं और गाली भी दिया है बाप की कितनी गलानी की है बाप बच्चों को बैठ समझाते हैं बच्चे टाइम नहीं गवाना चाहिए ऐसे नहीं बाबा हम याद नहीं कर सकते बोलो बाबा हम अपने को आत्मा याद नहीं कर सकते अपने को भूल जाते हैं देह अभिमान में आना गोया अपने को भूलना अपने को आत्मा याद नहीं कर सकते तो बाप को फिर कैसे याद करेंगे बहुत बड़ी मन्जिल है, सहज भी बहुत है, बाकि हाँ माया का अपोजिशन होता है, मनुष्य गीता आदी भल पढ़ते हैं, परन्तु अर्थ कुछ भी समझते नहीं, भारत की है ही मुख्य गीता, हर एक धर्म का अपना अपना एक शास्त्र है, जो धर्म स्थापन करने व बड़ी भूल है, सत्गुरु तो एक ही है, बाकि गुरु कहलाने वाले तो डेर हैं, कोई ने कारपेंटर का काम सिखाया, इंजीनियर का काम सिखाया, तो वह भी गुरु हो गया, हर एक सिखलाने वाला गुरु होता है, सत्गुरु एक ही है, अब तुमको सत्गुरु मिला है, वह सत्य बाप भी है, तो सत्य टीचर भी है, यह बच्चों को जास्ति गफलत नहीं करनी चाहिए, यहाँ से अच्छी डीती रिफ्रेश होकर जाते हैं, फिर घर जाने से यहाँ का सब भूल जाते हैं, गरब जेल में बहुत सजाय मिलती है, वहां तो गर्ब महल होता है विकर्म कोई होता नहीं तो सजा खानी पड़े यहां तुम बच्चे समझते हो हम बाप से सम्मोक पढ़ रहे हैं बाहर अपने घर में तो ऐसे नहीं कहेंगे वहां समझेंगे भाई पढ़ाते हैं यहां तो डारेक्ट बाप के पास आए हैं बाप बच्चों को अच्छी रीती समझाते हैं बाप की और बच्चों की समझानी में फर्क हो जाता है बाप बेट बच्चों को साउधान करते हैं बच्चे बच्चे कह समझाते हैं तुम शिवाले और वैशाले को समझते हो, बेहद की बात है, या क्लियर कर दिखाओ तो मनश्यों को कुछ मजा आए, वहाँ तो ऐसे ही हसी कुडी में समझाते हो, सीरियस हो समझाओ तो अच्छी रीती समझे, रहम करो अपने पर, क्या इस वैशाले में ही रहना है, बाबा के बहुत अच्छा है, गाओं में समझाना चाहिए, खुद नहीं समझते, साहुकार पैसे वाले होंगे तो समझेंगे भी नहीं, बिलकुल अटेंशन ही नहीं देंगे, वह पिछाडी में आएंगे, फिर तो टू लेट हो जाएंगे, ना उनका धन काम में आएगा, ना योग में रह सकेंगे, बाकी हाँ सुनेंगी तो प्रजा में आएंगे, गरीब बहुत उच्पद पा सकते हैं, तुम कर्ण्याओं के पास क्या है, कर्ण्या को गरीब कहा जाता है, क्योंकि बाप का वर्षा तो बच्चे को मिलता है, बाकी कर्ण्या दान दिया जाता है, तब वि कार में जाती हैं, कहेंगे शादी करो तो पैसे देंगे, पवित्र रहना है तो एक पाई भी नहीं देंगे, मनोवरत्ती देखो कैसी है, तुम कोई से भी डरो मत, खुली रीती समझाना चाहिए, फुर्त होना चाहिए, तुम तो बिलकुल सच कहते हो, यह है संगम यूग, उ इस तरफ है हीरों की मुठी, अभी तुम बंदर से मंदर लायक बनते हो, पुरुशार्थ कर हीरे जैसा जन में लेना चाहिए, शकले भी बहादुर शेरनी जैसी होनी चाहिए, कोई कोई की शकले जैसे रिड है, बकरी मिसल है, थोड़ा आवास से डर जाएंगे, तो बाप सभी बच्चों को खबरदार करते हैं, कन्याओं को तो फसना नहीं चाहिए, और ही बंधन में फसेंगे, तो फिर विकार के लिए डंडे खाएंगे, ज्यान अच्छी रीती धारन करेंगी, तो विश्व की महरानी बनेंगी, बाप कहते हैं, मैं तुमको विश्व की नशाही देने आया हूँ, परन्तु किसी किसी के नसीब में नहीं है, बाप है ही गरीब निवाज, गरीब है कन्याओं, माबाप शादी नहीं करा सकते हैं, तो दे देते हैं, तो उनको नशा चढ़ना चाहिए, हम अच्छी रीती पढ़कर पद तो अच्छा पाएं, अच् 21 जन मिली है यहां है अल्पकाल का सुख आज कुछ मरतबा कलमौत आ गया खलास योगी और भोगी में फर्क है न तो बाप कहते हैं गरीबों पर जादा अटेंशन दो साहुकार मुश्किल उठाएंगे सिर्फ कहते बहुत अच्छा है यह संस्ता बहुत अच्छी है बहुतों का कल्यान करेगी अपना कुछ भी कल्यान नहीं करते हैं बहुत अच्छा कहा बाहर गये खलास माया डंडा उठा कर बैठी है जो होसला ही गुम कर देती है एक ही धपड लगाने से अकल चट कर देती है बाप समझाते हैं भारत का हाल देखो क्या हो गया है बच्चों ने ड्रामा को तो अच्छी रिती समझाए अच्छा मीठे मीठे सिकलिदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग रोहानी बाप की रोहानी बच्चों को नमस्ते हम रोहानी बच्चों की रोहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते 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 धारणा के लिए मुख्य सार पहला चने मुठी छोड बाप से विश्व की बात्शाही लेने का पूरा पुरुशार्थ करना है किसी भी बात में डरना नहीं है निडर्बन बंधनों से मुक्त होना है अपना समय सच्ची कमाई में सफल करना है दूसरा इस दुख धाम को भूल शिवालय अर्थत शांती धाम सुख धाम को याद करना है माया के विखनों को जान उनसे सावधान रहना है वरदान गीता का पाठ पढ़ने और पढ़ाने वाले नस्ट मोहा स्मरती स्वरूब भव गीता का पाठ पढ़ने और पढ़ाने वाले नश्टो मोहा स्मरती स्वरूब भव गीता ग्यान का पहला पाठ है आशरीरी आत्मा बनो और अंतिम पाठ है नश्टो मोहा स्मरती स्वरूब बनो पहला पाठ है विधी और अंतिम पाठ है विधी से सिद्धी तो हर समय पहले स्वयम यह पाठ पढ़ो फिर औरों को पढ़ाओ ऐसा स्रेष्ट कर्म करके दिखाओ जो आपके स्रेष्ट कर्मों को देख अनेक आत्मा है स्रेष्ट कर्म करके अपने भागे की रेखा स्रेष्ट बना सके स्लोगन परमात्मे इसनेहे में समाई रहो तो महनत से मुक्त हो जाएंगे परमात्म इसनेहे में समाए रहो तो महनत से मुक्त हो जाएंगे अच्छा, ओम शांती परमें गहरे उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं इन लहरों को दामन में भर जाओं आप दिष्टियों ही दे ते रहों बाबा